durg शहर में नगर निगम द्वारा बिछाए गए अमृत मिशन योजना के तहत पाइपलाइन का खामियाजा वार्ड तेरह के नागरिकों को भुगतना पड़ रहा है। वहीं लाखों रुपए खर्च करने के बाद भी पाइपलाइन में जगह जगह लीकेज होने से पानी व्यर्थ ही बह जा रहा है। durg नगर निगम की अनदेखी का खामियाजा वार्ड तेरह मोहन नगर के वार्डवासियों को भुगतना पड़ रहा है, जिसमें अमृत मिशन योजना के तहत बिछाए गए पाइपलाइनों से वार्डवासियों को पेयजल उपलब्ध कराने लाखों की राशि खर्च कर सिर्फ खानापूर्ति का कार्य कराए जाने से हजारों लीटर पानी व्यर्थ ही बह जा रहा है, जिससे नाराज वार्डवासियों ने वार्ड के भाजपा पार्षद अजीत वैद को जानकारी दी, जिसके बाद भाजपा के पार्षद अजीत वैद ने durg नगर निगम और संबंधित अधिकारियों पर निशाना साधते हुए अनाड़ी ठेकेदारों को लाभ पहुँचाने के उद्देश्य से अमृत मिशन प्रोजेक्ट का कार्य दिए जाने का आरोप लगाया और कहा कि अमृत मिशन एजेंसी ने भी बिना मॉनिटरिंग एवं बिना जांच बिल पास कर दिया, जिसमें इससे सभी की मिलीभगत का अंदेशा लगाया गया है। इस दौरान भाजपा नेताओं ने पूर्व विधायक अरुण वोरा पर निशाना साधते हुए कहा कि विधायक के ठेकेदारों ने भारी भ्रष्टाचार कर कार्य किया है और कनेक्शन जोड़ना ही भूल गए और इसका खामियाजा वार्ड की जनता को उठाना पड़ रहा है।
देश इस चीज़ से अनजान नहीं है कि हमारे यशस्वी प्रधानमंत्री माननीय श्री नरेंद्र मोदी जी ने उनके अपने खुद के सपने थे कि हर घर में अमृत मिशन के माध्यम से पानी पहुँचे, कोई महिला परेशान ना हो। इस durg शहर की सरकार ने ऐसा धर्राशाही काम की है। आज शहर सरकार ने वार्ड नंबर बारह, दस, ग्यारह और तेरह इन वार्डों में उन्होंने नया टंकी बनाया था। उस टंकी में अनाड़ी आदमी किसी पेटी कॉन्ट्रैक्टर को पकड़ के किसी भी अनाड़ी ठेकेदारों को काम दे दिया। ना वो पाइप का टेस्टिंग किया गया, ना टंकी की टेस्टिंग की गई। जिस दिन टंकी टंकी का पानी चालू किया गया तो इनका पूरा जितना भ्रष्टाचार है आज सड़कों पे दिख रहा है। हर सड़क पानी से भर गया है। अब मेरे वार्ड के लोग आज सात दिन से पानी के लिए त्राही त्राही हो गए। इस निगम के ही लोगों ने आज कम से कम 200 टैंकर मेरे वार्ड में भेजा होगा और एक एक टैंकर के लिए मुझे 10-10, 15-15 फ़ोन लगाना पड़ रहा है तब वहाँ पहुँचता है। ऐसा भ्रष्टाचार किया किया गया है। माननीय जल प्रभारी जी से भी मैं ये बोलूँगा कि उन्होंने खुद अपने पैर पर कुल्हाड़ी मारा है और बंदरबाट करके आज पूरे शहर को परेशान करने की कोशिश किया है। अनाड़ी आदमी के अनाड़ी जैसे ठेकेदारों को उन्होंने पेटी में काम दे करके, पेटी कॉन्ट्रैक्टर को काम दे करके उन्होंने अपना पैसा लेकर चले गया। यहाँ तक कि पाइपलाइन की एंड केप जो होता है वो भी नहीं लगाया, वहाँ से भी पानी बह रहा है। मेरे लोग आज पानी के लिए इतने परेशान हो गए हैं। किसी के सुबह सात बजे से लेकर के रात में बारह बजे तक फ़ोन आते हैं मेरे पास। मैं पार्षद होकर के इतना परेशान हूँ कि वो, वो जिनके यहाँ पानी नहीं है उनकी क्या स्थितियाँ होती होगी। मैं चाह रहा हूँ कि प्रॉपर अगर नहीं बन पाए और इसकी पूरी जाँच किया जाए और जिम्मेदार जो भी होता है उससे उसको कड़ी से कड़ी सज़ा दें या उनके पे मैं समझता हूँ उन ठेकेदारों को ब्लैक लिस्ट कर दिया जाए।
2014 में जब भारतीय जनता पार्टी के प्रधानमंत्री जी माननीय नरेंद्र मोदी जी के द्वारा अमृत मिशन का शुरुआत किया गया और हमारे durg शहर को एक सौ बावन करोड़ दिया गया। एक सौ बावन करोड़ देने के बावजूद हमारे durg शहर प्यासा है और प्यासा इसलिए है कि यहाँ की शहरी सरकार के मनमानी और भ्रष्टाचार के कारण पूरा durg शहर अभी भी प्यासा है। इतने सारे टंकियाँ बनने के बाद भी पूरा durg शहर पानी के लिए तरस रहे हैं और आज सात दिन से लोगों के घर में पानी नहीं है और पानी के लिए बहुत हाहाकार, लड़ाई झगड़ा, बहुत ज़्यादा यह भ्रष्टाचार हो गया है कि पानी पानी नहीं मिल पा रहा है वार्डों में। ये हमारी यहाँ की शहरी सरकार, महापौर और उसके प्रभारी जो जो बिना जानकारी वाले ठेकेदार को काम दे दिया है और वहाँ पाइपलाइन जहाँ डालना है वहाँ हैंड कप जो अंत में जो कैप लगता है उसको भी नहीं लगाया, इसलिए पानी ऐसे बह रहा है और लोगों के घर में पानी नहीं पहुँच रहा है।
आ रही है। पानी की समस्या अभी भी वर्तमान में पहले जैसी स्थिति है। अमृत मिशन के तहत हमारे देश के यशस्वी प्रधानमंत्री जी ने एक सौ तिरपन करोड़ की राशि durg नगर निगम को दी है। ये बहुत बड़ी राशि है और ये भारतीय जनता पार्टी के पिछले परिषद से काम शुरू है। अब तक के छः सालों में इन लोगों ने इस पूरी परियोजना को कंप्लीट नहीं कर पाए हैं और उसमें पैसे की कमी पड़ गई है। कैसे इन लोगों ने कनेक्शन बांटे, जो टंकी बने उनका अभी तक कनेक्शन नहीं जोड़ पाए, कई घरों में अभी तक नल कनेक्शन नहीं लग पाए हैं। ये तमाम तरह की जो परेशानियाँ लोग अभी आने वाले दिनों में जूझेंगे। किस किस तरफ से कनेक्शन जोड़े हैं इसका कोई हिसाब किताब नहीं है। पूरी प्रोजेक्ट के विपरीत काम हुआ है। जो प्रोजेक्ट बना है उनको भी इन लोगों ने तोड़ मरोड़ कर काम किया है और इस तरह से पूरी स्थिति ऐसा बन गई है कि लोग पानी के लिए अभी भी तरस रहे हैं। अभी गर्मी और शुरू होने वाली है और जब गर्मी आएगी तो भीषण गर्मी में पानी का प्रेशर कम हो जाएगा। कई वार्डों में अमृत मिशन के नल कनेक्शन नहीं दिया जा रहे हैं, कई घरों में पानी नहीं मिला है, नल कनेक्शन नहीं मिला। बताया जा रहा है कि उनको सैंतीस रुपये पटाना पड़ेगा, जबकि हमारे देश के प्रधानमंत्री जी का सपना था कि सब घर में फ्री में नल कनेक्शन देना है। इन लोगों ने इंटर कनेक्शन नहीं किए हैं और केवल शिफ्टिंग के नाम पर फ्री नल कनेक्शन हो रहा है। जिन घरों में प्रधानमंत्री आवास बन रहे हैं या जो प्रधानमंत्री आवास के लाभार्थी उनको भी नल कनेक्शन नहीं मिल रहे हैं। इस तरह से ये परेशानियां हैं। और एक कांग्रेस के परिषद में, जो नगर निगम में कांग्रेस के परिषद में इन लोगों ने पूरी प्रोजेक्ट को तहस नहस कर दी है। अब हमारे निश्चित रूप से इनके मिसमैनेजमेंट का नतीजा है।
जो नगर निगम में कांग्रेस की परिषद है, चाहे हम महापौर की बात करें और पहले विधायक अरुण वोरा जो थे तत्कालीन, उन लोगों ने नगर निगम को अपने सुविधा के हिसाब से चलाए हैं, अपने चहेते ठेकेदारों को काम दिया, मन माफिक प्रोजेक्ट को पूरा डिस्टर्ब किया। इसका नतीजा ये है कि अब लोगों को पानी के लिए भुगतना पड़ेगा। इसकी जांच होनी चाहिए। हम लोग भारतीय जनता पार्टी के शासन आने के बाद हम लोग उच्च स्तर पर इसकी मांग करेंगे।
वार्ड तेरह मोहन नगर, आर्यनगर और आमापारा में पानी सप्लाई शुरू की गई। ये वार्ड जल प्रभारी संजय कोहले का बताया जाता है, जहां पानी शुरू करते ही पूरी सड़कों पर पानी भर जाता है। जगह जगह लीकेज होकर पानी बर्बाद होते दिखाई दे रहा है, जिसकी मरम्मत में लगभग तीन दिन लगा और इन तीन दिनों में वार्डवासी पानी के लिए तरसते देखे गए। और स्वच्छ जल पहुंचाने की योजना अमृत मिशन के माध्यम से शुरू की गई थी, लेकिन इस योजना में भारी भ्रष्टाचार नजर आया। ACN news के लिए durg से नसीम फारूकी की report.